Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी को हमारे YouTube channel KR Exam में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं pachan tantra से रिलेटेड मोस्ट 15 क्वेश्चंस जो कि बार बार EXAM में पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और इससे पहले अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरह के और वीडियोज़ मिलते रहे। दोस्तों आपके कितने क्वेश्चंस इनमें से सही होंगे ये भी आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। आइए देखते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन को। तो आइए दोस्तों हम लोग पहले क्वेश्चन को देखते हैं। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? पहला क्वेश्चन है, हमारे मुंह में जो लार बनता है उसमें कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी इनमें से सभी। हमारे मुंह में जो लार बनता है उसमें टाइलिन भी पाया जाता है, डाइस्टेज भी पाया जाता है और लाइसोजाइम भी पाया जाता है। अब मैं इसके काम बता दे रहा हूँ दोस्तों। जब हम भोजन करते हैं उसमें जो स्टार्च होता है, भोजन में जो स्टार्च होता है उसका पाचन कौन करता है? टाइलिन और डाइस्टेज, ये दोनों मिलकर हमारे भोजन में जो स्टार्च होता है उसका पाचन करते हैं, ठीक है। और ये लाइसोजाइम जो है ये कीटाणुओं को मार देता है, यानी हम जब भोजन करते हैं हो सकता है उसमें कोई कीटाणु वगैरह अगर हो तो इसको कौन मार देता है? लाइसोजाइम एंजाइम कीटाणुओं को मार देता है। इसके अलावा दोस्तों हमारे मुंह में और एक एंजाइम निकलता है, लार में और एक एंजाइम पाया जाता है जिसको हम लोग म्यूलिन कहते हैं, ठीक है, याद रहेगा आपको। एक टाइलिन पाया जाता है, एक डाइस्टेज पाया जाता है, एक लाइसोजाइम पाया जाता है और एक म्यूलिन पाया जाता है। ये जो है खाने को चिपचिपा बना देता है, इसको भी आपको याद रखना है, ठीक है दोस्तों। यानी इसका आंसर हो जाएगा इनमें से सभी। हमारे मुंह में जो लार पाया जाता है उसमें टाइलिन, डाइस्टेज और लाइसोजाइम तीनों पाए जाते हैं। अब बढ़ते हैं हम लोग दूसरे क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है, जठर ग्रंथि शरीर के किस भाग में पाई जाती है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा आमाशय। जठर ग्रंथि कहाँ पाई जाती है? आमाशय में पाई जाती है। और दोस्तों इसको भी याद रखना है कि जठर ग्रंथि जो होती है इसमें एक रस निकलता है, एक प्रकार का रस निकलता है जिसको हम लोग जठर रस कहते हैं। जठर ग्रंथि से क्या निकलता है? जठर रस निकलता है, याद रहेगा आपको, जठर रस निकलता है। जठर ग्रंथि से जठर रस निकलता है, उसमें दो प्रकार का एंजाइम पाया जाता है। पहला हो गया आपका पेप्सिन और दूसरा जो है रेनिन। याद रहेगा आपको, जठर ग्रंथि से एक रस निकलता है जिसको हम लोग बोलते हैं जठर रस। इसमें दो प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं, एक तो होता है पेप्सिन और दूसरा होता है रेनिन। पेप्सिन जो होता है ये प्रोटीन का पाचन करता है, जबकि रेनिन जो होता है ये दूध को दही बना देता है। याद रहेगा आपको, जठर ग्रंथि से एक रस निकलता है जिसको हम लोग जठर रस कहते हैं। इसमें दो प्रकार के एंजाइम पाए जाते हैं, एक हो गया पेप्सिन और दूसरा रेनिन। पेप्सिन जो है प्रोटीन का पाचन करता है और रेनिन जो है ये दूध को दही बना देता है। अब दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं आगे। तो दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है, जठर रस में पाए जाने वाली कौन सी एंजाइम प्रोटीन का पाचन करती है? दोस्तों मैंने आपको अभी बताया कि जठर ग्रंथि से एक प्रकार का रस निकलता है जिसको हम लोग कहते हैं जठर रस, और इसमें दो प्रकार का एंजाइम पाया जाता है, एक होता है पेप्सिन और एक होता है रेनिन। पेप्सिन जो है ये प्रोटीन का पाचन करता है, जबकि रेनिन जो है ये दूध को दही बना देता है। तो दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? पेप्सिन। प्रोटीन का पाचन कौन करता है जठर रस में? पेप्सिन करता है, याद रहेगा आपको। चलिए बढ़ते हैं आगे। दोस्तों अगला जो क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एंजाइम अग्नाशय में पाया जाता है?
तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा डी, यानी सभी। अग्नाशय में लाइपेज, एमाइलेज तथा ट्रिप्सिन ये तीनों एंजाइम पाए जाते हैं। बढ़ते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पित्त रस का निर्माण कहाँ होता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा यकृत। पित्त रस कहाँ बनता है? यकृत में बनता है और ये पित्ताशय में स्टोर रहता है। ये दोनों चीज़ याद रखना आपको, पित्तरस का निर्माण कहाँ होता है? ये यकृत में बनता है, यानी liver में बनता है, और ये जो स्टोर रहता है, जमा रहता है, वो कहाँ रहता है? पित्ताशय में रहता है। बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भोजन से जल को किसके द्वारा अवशोषित किया जाता है? जब हम भोजन करते हैं उसमें जो जल लेते हैं उसको किसके द्वारा अवशोषित किया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा badi aant. भोजन में जल का अवशोषण किसके द्वारा होता है? badi aant के द्वारा होता है। चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भोजन से पोषक तत्व को किसके द्वारा अवशोषित किया जाता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा choti aant. ठीक है, याद रहेगा आपको, जल का अवशोषण कौन करता है? badi aant करता है, जबकि जो पोषक तत्व है उसका अवशोषण कौन करता है? choti aant करता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आहार नाल की लंबाई कितनी होती है? आहार नाल यानी जो pachan tantra है उसकी पूरी लंबाई, pachan tantra यानी जैसे मुख गुहा से लेके हमारा मुंह से लेके जब हम मल को त्याग देते हैं वहाँ तक पूरी लंबाई कितनी होती है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बत्तीस फीट। पूरा आहार नाल की लंबाई कितनी होती है? बत्तीस फीट होती है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, हैजा तथा टाइफाइड में कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा badi aant. हैजा और टाइफाइड में जो है badi aant प्रभावित होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, यकृत पर निर्मित पित्तरस कहाँ पर स्टोर रहता है? मैंने आपको अभी बताया कि पित्तरस जो है पित्ताशय में स्टोर रहता है और यकृत में बनता है। ठीक है, तो दोस्तों ग्यारह नंबर क्वेश्चन हमारा है, मल का पीला रंग किसके कारण होता है? हम जो मल को त्यागते हैं उसका पीला रंग जो है किसके कारण होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बिलरुबिन के कारण। मल का पीला रंग किसके कारण होता है दोस्तों? बिलरुबिन के कारण। और इसको भी याद रखना है कि जॉन्डिस जो हमें हो जाता है, जॉन्डिस या जिसको हम लोग पीलिया भी कहते हैं, वो किसके कारण होता है? बिलरुबिन की अधिकता के कारण हो जाता है, याद रहेगा आपको। और ये बिलरुबिन कहाँ बनता है? ये भी याद रखना है कि बिलरुबिन जो है ये यकृत में बनता है। बिलरुबिन कहाँ बनता है? liver में बनता है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, मानव किडनी तथा पित्ताशय में होने वाली पथरी किसकी बनी होती है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कैल्शियम ऑक्सीलेट। पथरी किसकी बनी होती है? कैल्शियम ऑक्सीलेट की बनी होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, लार किसके पाचन में सहायक होती है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा स्टार्च। लार किसको पचाती है? स्टार्च को पचाती है, याद रहेगा आपको। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों लास्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एंजाइम दूध को दही में परिवर्तित कर देता है? दोस्तों मैं इसका उत्तर आपको नहीं बताऊंगा, इसको आपको कमेंट में जवाब देना है। और अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगा है तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने जितने भी दोस्त हैं उसको शेयर जरूर कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद वीडियो को देखने के लिए।